There is no friend as loyal as a book. दोस्तों, किताबों को इंसान की सबसे अच्छी दोस्त माना जाता है, क्योंकि इससे हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा नॉलेज भी मिलती है। मगर क्या आपने कभी ये सोचा है कि इस नॉलेज की कितनी कीमत तक हो सकती है? मेरा मतलब दोस्तों कि क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे महंगी बुक कौन सी है? और जैसे हर एक बुक का कोई ना कोई राइटर होता है, वैसे ही इस बुक का राइटर कौन है? वेल गाइस, कोडेक्स लेसेस्टर नाम की ये बुक दुनिया की सबसे महंगी बुक है, जिसे कोडेक्स हैमर के नाम से भी जाना जाता है। इस बुक को दोस्तों दुनिया के सबसे अमीर लोगों में शुमार बिल गेट्स ने उन्नीस सौ चौरानवे में 30.8 मिलियन डॉलर्स में खरीदा था, जिसे अगर इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करें तो इसकी कीमत 200 करोड़ निकल कर आती है। और अगर इसमें इन्फ्लेशन को भी जोड़ दें तो आज के समय इसकी कीमत लगभग 375 करोड़ रुपए की है। और अब दोस्तों इस बुक के इतने महंगा होने की वजह है कि इसे दुनिया के सबसे जीनियस लोगों में से एक माने जाने वाले इंसान खुद लियोनार्डो दा विंची ने लिखा है, जो कि अपने समय के famous scientist, mathematician, musician, astronomer, inventor, painter, engineer और बहुत सी फील्ड में एक्सपर्ट थे। और दुनिया की सबसे फेमस पेंटिंग मोनालिसा को भी विंची ने ही बनाया है। लेकिन एक बात जो इसे इतनी ज़्यादा अनोखी बनाती है वो ये दोस्तों कि इस बुक को पढ़ने के लिए आपको इसे शीशे के आगे रखकर पढ़ना होगा, क्योंकि विंची ने इस किताब के अक्षरों को रिवर्स में लिखा है। इस किताब में कुल बहत्तर पेज हैं, जिनमें कि विंची ने कुछ साइंटिफिक बातों को एक्सप्लेन किया है। गाइस, कमेंट करके बताना कि इस बुक के बारे में जानकर आपको कैसा लगा। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो इस video को लाइक ज़रूर से कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, वंदे मातरम।